मेरा ये मानना है कि जनता को किसी भी नेता का फ़ैन नहीं होना चाहिए। बिहार में पलायन एक बहुत बड़ा मुद्दा है, क्योंकि बिहार के डीएनए में पलायन पूरी तरह से घुस गया है। यहाँ पे बच्चा पैदा होता है तो या तो उसके कमाई के लिए, या तो उसके दवाई के लिए, या तो उसके पढ़ाई के लिए।
एक तरफ Nitish Kumar के पास जाइए, एक तरफ लालू प्रसाद के पास जाइए, तीसरा ऑप्शन बचता ही नहीं बिहार में। ये ऑप्शन बिहारवासी को तलाशना पड़ेगा। इस जितना नेता है उसको पाँच साल में चेंज कर दीजिए, डायरेक्ट हटाइए।
बात यहाँ आरजेडी, BJP या Congress का नहीं है, बात यहाँ ये है कि हम लोगों ने आरजेडी से या जेडीयू से या BJP से बिहार के परिप्रेक्ष्य में सवाल पूछना बंद कर दिया।
BJP के लोग हैं, ये कितना दिन से आए हुए हैं, आज बहुत बड़ा बड़ा बात बोलते हैं, हम गरीब के लिए मर रहे हैं, हम गरीब को ये करेंगे वो करेंगे।
नमस्कार, आप Live Cities देख रहे हैं और मैं हूं आपके साथ रिया। इस साल लोकसभा चुनाव होने वाला है और काउंटडाउन शुरू हो चुकी है और सबकी निगाहें जो है बिहार पर टिकी हुई हैं, क्योंकि बिहार की जो सीटें हैं वो काफ़ी ज़्यादा महत्वपूर्ण हैं। ऐसे में जो इंडिया गठबंधन है वो काफ़ी एड़ी चोटी का जोर लगा रहे हैं और Congress के वरिष्ठ नेता Rahul Gandhi भी इन दिनों यात्रा पर निकलने वाले हैं। ये यात्रा जो है बिहार भी पहुँचने वाली है। पिछली बार Rahul Gandhi जो है भारत जोड़ो यात्रा पर निकले थे और इस बार जो है Congress के जो नेता है Rahul Gandhi वो भारत जोड़ो न्याय यात्रा पर निकलने वाले हैं। ये यात्रा बिहार के सात जिलों से गुजरने वाली है। तो ऐसे में हम जानने की कोशिश करेंगे बिहार के लोगों से। अभी हम पटना के गांधी मैदान में मौजूद है और यहाँ के लोगों से जानने की कोशिश करेंगे कि क्या Rahul Gandhi जो बिहार भी अपनी यात्रा के तहत आने वाले हैं, बिहार में भी कुछ दिन गुजारेंगे, क्या Rahul Gandhi के नाम पे बिहार की जनता वोट करने वाली है? क्या इससे जो इंडिया गठबंधन है उसको कोई फ़ायदा पहुंचने वाला है? तो चलिए हम लोगों से ही जानने की कोशिश करते हैं। एक बात बताइए कि Congress के वरिष्ठ नेता भारत जोड़ो न्याय यात्रा पर निकलने वाले हैं, पिछली बार भी वो यात्रा पर निकले थे, ऐसे में बिहार की जनता वोट देगी Rahul Gandhi के नाम पर?
देखिए, बिहार में वोट का जो है पुराना इतिहास रहा है, मंडल कमंडल की राजनीति की यह प्रयोगशाला भूमि रही है। सतहत्तर का जयप्रकाश आंदोलन आप लोगों ने देखा होगा किस तरह से इंदिरा गांधी को लोगों ने उलट दिया था, यहाँ यहीं से वह आंदोलन शुरू हुआ था। और इस बार आदरणीय Nitish Kumar जी ने नरेंद्र मोदी के विरोध में जो बढ़ती महंगाई है, जो बेरोजगारी है, इन मुद्दों को ध्यान में रखते हुए उनके विरोध में जो एक गठबंधन बनाने का तैयार किया, इंडिया गठबंधन जो बनाया है, और उसमें Rahul Gandhi जी एक बड़ी पार्टी के नेता के रूप में हैं और फिर से वो यात्रा करना चाहते हैं, अच्छी बात है। उसका रिजल्ट उनको कर्नाटक में मिला।
लेकिन उनको यह सोचना होगा कि आप नरेंद्र मोदी से लड़ने जा रहे हैं जो 300 प्लस में और 400 प्लस की बात वो कर रहे हैं। तो आपने अभी जो अपना इंडिया अलायंस बनाया है, इसमें आपने संयोजक नहीं बनाया। नीतीश जी देश भर घूम करके सारे लोगों को एकजुट किए। आज केजरीवाल जी और Congress बात कर रहे हैं टेबल पर तो नीतीश जी की वजह से। आज अगर अखिलेश यादव और Congress में बात हो रही है तो Nitish Kumar की वजह से। वेस्ट बंगाल के ममता बनर्जी और Congress के बीच में जो धुर विरोधी थे एक जगह बैठ के बात कर रहे हैं तो Nitish Kumar की वजह से। तो Nitish Kumar जी को संयोजक बना करके राष्ट्रीय फलक पे उनको उतारना चाहिए और उनको दे, पूरे देश भर में कैंपेन करवाना चाहिए। नीतीश जी वो ऐसा चेहरा है जो कि हिंदू मुस्लिम सबके लिए स्वीकार्य है। इनमें ये नहीं है कि बस हिंदू और हिंदू सिर्फ मुस्लिम मुस्लिम ऐसा करने से देश चलेगा नहीं। संविधान से देश चलना चाहिए, देश सबके लिए और संविधान सबके लिए एक समान है। ठीक है, हर जाति हर धर्म को अपने यहाँ पूजा पाठ करने की छूट है, लेकिन ये नहीं कि आप किसी एक धर्म को इतना आडंबरित करें और या ऐसा भय दिखाएं कि उसको हटाइए तभी आप सेफ हैं। ये सब अच्छी बातें नहीं हैं। तो मैं तो ये कहूँगा कि नीतीश जी को ही प्रधानमंत्री पद के लिए राहुल जी को प्रोजेक्ट करके और देश भर में कैंपेनिंग ज़बरदस्त अभी से ही तेज कर देनी चाहिए, ताकि वो आने वाले समय में सरकार बना सकें और सभी धर्म के लोगों को यहाँ रहने का अधिकार एक डर डर मुक्त वातावरण में रह सकें, ऐसा हो सके।
इस देश को आज़ाद करने में कौन पहले आए थे ये हमको बताइए। देश को आज़ाद किया कौन आदमी किया? Congress के ना लोग थे। इनका कि, कि BJP के लोग हैं, ये कितना दिन से आए हुए हैं। आज बहुत बड़ा बड़ा बात बोलते हैं, हम गरीब के लिए मर रहे हैं, हम गरीब को ये करेंगे वो करेंगे, बाकी देश को आज़ाद कौन किया? आज हम लोग को आज़ादी मिला हुआ है बोलने के लिए, चलने के लिए। ये सब आज़ादी नहीं मिलता हम लोग को गरीब के।
अब एगो मुद्दा उठा लिए हैं राम जी के। राम जी के भक्त खाली BJP के लोग है कि Congress के लोग है, आरजेडी के लोग है, लोजपा के है, सब पार्टी के लोग है। और एकदम मुद्दा बना लिए है राम से जो खेल रहा है उस आदमी को चर्चा हम नहीं कर सकते हैं।
आपको क्या गुण अच्छा लगता है?
किसको?
Rahul Gandhi का क्या गुण अच्छा लगता
सब गुण अच्छा है, राहुल के गुण एक समाज में मिलता है, जुलता है।
और न हम Rahul Gandhi को पसंद करेंगे न नरेंद्र मोदी को पसंद करेंगे। हम Congress जो पार्टी पहले से चल रहा है उसको मैं पसंद करता हूँ।
है? तो Rahul Gandhi भी तो Congress के ही हैं।
ठीक है, आज का डेट इसका कार्यक्रम मैंने देखा नहीं हूँ, इसलिए हम इसको पसंद नहीं है। जिसके इसके पहले जो कार्य किया है, इसका पूर्वज ने किया है, उसका मैंने कार्य को देखा, गरीब के लिए कुछ किया। नरेंद्र मोदी कहें गरीब को सहारा देने के लिए कहें, लेकिन एक साधारण चीज़ इनको से नहीं हुआ। ये जो मीडिया वाला उछाल जो करते हैं, ये नरेंद्र मोदी के पटधर है।
जैसे हम सोचिए कि व्यापारी लोग हैं, बिजनेसमैन हैं, इतना उछाल में चला जा रहा है। एक गरीब जनता, गरीब का बच्चा जो पढ़ने वाला है, उसको शिक्षा प्राप्त नहीं हो रहा है अच्छा से। कॉलेज स्कूल अच्छी तरह से ढंग से चल नहीं रहा है। उसको एक ही चलाना चाहिए, चाहे तो प्राइवेट चलावे या फिर सरकारी चलावे।
क्या लगता है जो Rahul Gandhi जब बिहार पे आएंगे, बिहार में आएंगे, जैसे कि सारी पार्टियों का एक जो निगाह कहे बिहार पे भी टिका हुआ है, बिहार के लोग जो है उनके यात्रा से उन्हें वोट करने वाले हैं?
सर्वप्रथम यह बात है कि <clears throat> बिहार में तो Rahul Gandhi तो आएंगे ही नहीं, ठीक है। और यहाँ खास करके सबसे बड़ा प्रमुख मुद्दा है जातिवाद का। सभी लोग जब तक बिहारी वासी जब तक जागरूक नहीं होंगे तब तक जो समस्या है दिन ब दिन बढ़ती जाएगी और बनती भी जाएगी। खास करके जो भी लीडरशिप यहाँ से करते हैं बिहार के, हम देखते हैं प्रॉपरली, जैसे Nitish Kumar, उनको ओनली सीएम बनने से ही मौका होता है। इधर स्टूडेंट्स का क्या करियर है इससे कोई उसको लेना देना नहीं रहता है। मतलब यदि पाँच साल में आप दो बार इलेक्शन करवा देते हैं किसी पार्टी में जाकर, तो इनसे क्या होता है, जितना एडमिनिस्ट्रेशन रूल है सभी पे इफेक्ट पड़ता है। जो भी अनएम्प्लॉयर हैं वो जहाँ के तहाँ रह जाते हैं। और ख़ास करके Nitish Kumar को तो यही पता नहीं है, इंजीनियरिंग बेस्ट रहे स्टूडेंट्स हैं, एडमिनिस्ट्रेशन का तो उनको कुछ पता ही नहीं है। रूल आज क्या बनता है, सुबह क्या होता है, इसका कोई पता नहीं होता है। और सबसे बड़ी बात यह है कि कभी भी यदि बिहार को सुधारना है तो जातिवाद की तरफ मत जाइए, यादव को मत देखिए, कोई मुस्लिम को मत देखिए, कोई जो होता है। सबसे बड़ा मुद्दा क्या करता है Nitish Kumar, जातिवाद जो जनगणना कर रहा है खास करके, ये जातिवाद नहीं होना चाहिए, ठीक है, जातिवाद होना नहीं चाहिए। और कितना गलत करता है कि फलना जात की जनसंख्या इतनी है, इससे आप क्या दिखाते हैं कि उतना वोट बैंक मेरा। तो ये सब चीज़ें हैं और जनता समझ नहीं पाता है। एक बार कोई कहता है हम उसके तरफ हैं तो सब उसके तरफ, चाहे वो दारू पी के हो, चाहे शराब पी के हो, चाहे मुर्गा खा के हो, चाहे मछली खा के हो, चले जाते हैं। लेकिन उनका जो आने वाला भविष्य है, पीढ़ी है, वो लगातार इस समस्या से क्या होते हैं, जूझते रहते हैं, ठीक है, पीड़ित हो रहा है। अभी देख लीजिए, मोदी वादा कर लिया कि हम जीतने के बाद जो है ना ये बना देंगे, क्या राम मंदिर ना, राम मंदिर बना देंगे। राम मंदिर बन गया मानते हैं, मस्जिद बन गया मानते हैं, लेकिन युवा की समस्या वहाँ नहीं है। युवा की समस्या धरातल पर है, रोजगार से रिलेटेड है। आप कितना परसेंट रोजगार अवेयर करवा रहे हैं बिहार को, ये चीज़ देखिए। माननीय नीतीश जी, आप तो शिक्षक के शिक्षक के से तो एनवाइड होके इतना स्ट्रिक्ट कदम ले रहे हैं कि के पाठक को अपॉइंटमेंट कर दिया, ठीक है, वो शिक्षक को बना रहे हैं, व्यवस्था सुधार रहे मत, लेकिन उसके पीछे एक दुश्मनी का जो है ये भी देखने को मिल रहा है। सुधारने का एक एडमिनिस्ट्रेशन रूल होता है, मानते हैं, आपका स्वागत करते हैं। बीपीएससी का चेयरमैन का देखिए अतुल प्रसाद, आप एक बीपीएससी बोर्ड के चेयरमैन हैं और बीपीएससी बोर्ड से टीचर का एग्जाम कंडक्ट होता है, लेकिन सुबह क्या रूल बनेगा, शाम क्या रूल बनेगा, 24 बार में 24 बार संशोधन होता है। क्या आप इस चेयरमैन के लायक हैं?
Nitish Kumar को सोचना चाहिए, आप किस लहजे से उस आदमी को चेयरमैन बना के उस बोर्ड में बैठे हुए हैं। तो खास करके जब तक जनता नहीं सोचे, साउथ जोन में जाइए, मेरा एक फ्रेंड स्टेशन मास्टर था चेन्नई का, बोला कि थोड़ा सा मेरा अथी मिस हुआ, प्लेटफॉर्म से गाड़ी आगे निकल गई, तो एक लेडी आके मेरा कॉलर धर लिया डायरेक्ट, क्योंकि वहाँ का जनता स्ट्रिक्ट है। और यहाँ देखिए, यहाँ जो है नौकरशाह है, डीएम को क्या बना के भेजता है कि आप जो है एक नौकर हैं जनता के, ये ट्रेनिंग करके भेजता है। और जाइए थाना में, बिना जो है एफआईआर, बिना घूस लिए हुए नहीं देता है। होता है कि नहीं होता है? ये मेजर समस्या है। जब तक जनता अपने आप में नहीं सुधरेगी, हमको कोई लीडर नहीं चाहिए। लीडर वो चाहिए जो आपका विकास करे, है कि नहीं? अब Nitish Kumar को अब इस घेरा से उठ ही नहीं पा रहे। एक तरफ Nitish Kumar के पास जाइए, एक तरफ लालू प्रसाद के पास जाइए, तीसरा ऑप्शन बचता ही नहीं बिहार में। ये ऑप्शन बिहारवासी को तलाशना पड़ेगा। इस जितना नेता है उसको पाँच साल में चेंज कर दीजिए, डायरेक्ट हटाइए, ठीक है, उसको रखिए नहीं। पाँच साल में हर किसी को चेंज कीजिए, ठीक है, चाहे वो राजद का हो, चाहे वो जदयू का हो, या किसी भी चीज़ का हो। और ख़ास करके बिहार का एडमिनिस्ट्रेशन रूल सही होना चाहिए। यहाँ सबसे बड़ा है कि यहाँ का सीएम ही ठीक नहीं है। सीएम को है कि अपना कुर्सी बचाना है, एक बार BJP के साथ जाना है तो एक बार राजद के साथ जाना है। राजदों वाला ऐसा आदमी है कि हमको ही सीएम बनना है, ये थोड़ा देर के लिए आपको हम मिला लेंगे, देखिएगा कि फिर से लड़ाई हो जाएगा। इससे किसका नुकसान हो रहा है? आप लोग का नुकसान हो रहा है ना। इससे बढ़िया ना राजद को रखिए ना जदयू को रखिए, हटा दीजिए सब। एक नया चेहरा युवा को खोज के लाइए, ऐसे आदमी को जो आपका नौकर बन के रहे और आपका सेवा करे, ठीक ना। ये सब जो जैसे ही पोस्टिंग होता है, जैसे अधिकारी बनता है, तो ये सब समझ लेता है कि हम ही देश का मालिक है। अरे आप देश का सेवक हो, नौकर हो, ब्यूरोक्रेट्स ये कहता है। हम भी एक यूपीएससी का तैयारी करने वाले, लेकिन जितना समस्या आ रही है इन लोग का, हम लोग देखते हैं तो बहुत कष्ट होता है अंदर से। आप बिहार में एक चेयरमैन दे दियो, क्या है अधिकारी उसको अपने रूल से चला। शिक्षा मंत्री है ना चंद्रशेखर यादव, नाम निशान सुन रहे हैं क्या? काहे वैसे आदमी को बना दिए भाई, ठीक ना? काहे पड़ोसी जिला का ठीक है, अब उनका शिक्षा मंत्री में चल ही नहीं रहा तो भाई काहे बन गए? वैसा आदमी को बनाना चाहिए, ठीक ना। तो Nitish Kumar सबसे बड़ा चीज़ है कि कैप्चर करके रखा हुआ है इस बिहार को, उससे आप लोग निजात कीजिए, एक नया यूनिक चेहरा को लाइए।
आप युवा हैं, आपसे जानने की कोशिश करते हैं, नई पीढ़ी है, नया उमंग है। जो Rahul Gandhi बिहार में आने वाले हैं अपनी यात्रा के तहत, तो ऐसे में बिहार पर कोई फर्क पड़ने वाला है? Rahul Gandhi जो इंडिया गठबंधन के सदस्य हैं, उनकी पार्टी इंडिया गठबंधन की सदस्य है, वोट पर क्या है? वोट जो सारे जो नेता है सबकी निगाहें जो है बिहार पर है, उससे कोई वोट Rahul Gandhi के नाम पे जनता देगी?
एज ए यूथ अगर हम लोग बात करें तो सबसे पहले तो किसी भी पार्टी के समर्थक नहीं है और मेरा ये मानना है कि जनता को किसी भी नेता का फ़ैन नहीं होना चाहिए, कि क्योंकि जब भी आप किसी नेता का फ़ैन बनते हैं, चाहे वो Rahul Gandhi हो या नरेंद्र मोदी हो, Nitish Kumar हो, कोई भी हो, तो हम जो अपना एक जिम्मेदारी होता है सवाल करने का एक जनता के रूप से नेता से, तो वो हम भूल जाते हैं, क्योंकि हम सवाल करते नहीं हैं, हम अंधभक्त बन जाते हैं। हम अंधभक्त सिर्फ नरेंद्र मोदी के नहीं बन सकते, हम Rahul Gandhi के भी बन सकते हैं, हम Nitish Kumar के भी बन सकते हैं। एज ए यूथ बिहार के कंसर्न में अगर पूछिएगा तो बिहार के लिए वास्तव में देखा जाए तो सच में कुछ काम नहीं हुआ है। अगर आप नरेंद्र मोदी के परिप्रेक्ष्य में पूछिएगा तो नरेंद्र मोदी साहब के 10 साल प्रधानमंत्री के बावजूद 10 साल हो गए हैं और बिहार के लिए उन्होंने कितनी मीटिंग्स की हैं बिहार के वेलफेयर के लिए, वो आप पता करिएगा तो शायद नगण्य होगा, I think जहाँ तक मुझे पता है। तो बिहार के लिए एक सिर्फ कागज़ों पे वादे किए गए। नरेंद्र मोदी जब बिहार आए थे तो उन्होंने कहा था कि यहाँ के चीनी मिल के चाय से हम चीनी मिल के चीनी से हम चाय पी के जाएंगे, और उनके प्रधानमंत्री बनने के 10 साल के बावजूद भी यहाँ का कोई स्थिति सुधरा नहीं। जॉब में बिहार जॉबलेस पूरी तरह से है। अभी Nitish Kumar ने टीचर्स वगैरह का जो जॉब निकालना शुरू किया है, बट उसके बावजूद भी यहाँ पे जो है सो पलायन का मुद्दा एक इतना बड़ा मुद्दा है, लेकिन लोगों को यहाँ पे पलायन का आप इनमें से किसी से पूछिएगा तो अभी तक हम उसी वक्त से देख रहे हैं किसी के मुंह से ये नहीं निकला है कि बिहार में पलायन एक बहुत बड़ा मुद्दा है, क्योंकि बिहार के डीएनए में पलायन पूरी तरह से घुस गया है। यहाँ पे बच्चा पैदा होता है तो या तो उसके कमाई के लिए, या तो उसके दवाई के लिए, या तो उसके पढ़ाई के लिए दूसरे कहीं राज्य या देश, दूसरे किसी राज्य के लिए की ओर देखा जाता है कि ये बच्चा पैदा हुआ है तो इसके पढ़ाई, दवाई या फिर कमाई के लिए दूसरे राज्यों का व्यवस्था किया जाए। जो गरीब है उनका उनका बच्चा वहाँ पे भीख मांगने के लिए, वहाँ पे दर दर की ठोकरें खाने के लिए, दूसरे राज्यों में गाली सुनने के लिए विवश है। और जो अमीर है उनका भी वही हाल है, उनका भी बच्चा इस बिहार को, अपनी भूमि को, अपनी माटी को छोड़ के दूसरे माटी में जाने के लिए विवश है। हाँ, वो उसके रहन सहन का स्तर अलग होगा, जो गरीब होगा उसके बच्चे का रहन सहन का स्तर अलग होगा, लेकिन अपमानित तो दोनों को होना है। अपमानित होने का स्तर चेंज हो जाएगा बस, और कुछ नहीं। लेकिन लोगों के मन में, लोगों के पैदाइशी ये चीज़ घुस चुका है कि मतलब पलायन, हाँ ये होना है, कैसे सुधर जाएगा बिहार। बट वही आप अगर उत्तर प्रदेश को देखते हैं, वही अगर आप मध्य प्रदेश को देखते हैं जो कि एक बीमारू स्टेट था, तो वहाँ पे बहुत सुधार हुआ। बात यहाँ आरजेडी, BJP या Congress का नहीं है, बात यहाँ ये है कि हम लोगों ने आरजेडी से या जेडीयू से या BJP से बिहार के परिप्रेक्ष्य में सवाल पूछना बंद कर दिया। हमने Nitish Kumar को वोट दिया, Nitish Kumar को मुख्यमंत्री बनाया, प्रधानमंत्री को 40 में से उनचालीस सीटें हम लोगों ने दे के भेजने का काम किया। तो कभी भी हमने ये पूछने का काम किया कि मोदी साहब आपने बिहार की फलाह बहबूदी के लिए, आपने बिहार के वेलफेयर के लिए कौन सा काम किया? हमने कभी पूछने का काम नहीं किया। Nitish Kumar से जो लोग जो लोग काम मांगेंगे तो Nitish Kumar करने के लिए मजबूर होके करेंगे। टीचर लोग यहाँ वहाँ आंदोलन करते रहते हैं तो टीचर का जॉब आ रहा है, टीचर को परमानेंट किया जा रहा है। नरेंद्र मोदी से गुजरात के लोग वेलफेयर का काम मांगते हैं, वहाँ पर इंडस्ट्री बैठाया जाता है, दुनिया का सबसे बड़ा ऑफिस बनाया जाता है, सब कुछ किया जाता है। तो बिहार के लोग जब नरेंद्र मोदी से कोई काम मांगेंगे नहीं तो बिहार के लोगों को कौन सा काम, कौन सा काम बिहार के लोगों को हो जाएगा? यहाँ पे सिर्फ जाति के नाम पे, धर्म के नाम पे जाति से अटकते हैं और जाति से छूट के निकलते हैं तो हिंदू मुस्लिम पर अटक जाते हैं। यहाँ पे कभी भी जाति के नाम से लोग ऊपर उठ के वोट करने का सोचते हैं और जाति के नाम से ऊपर उठ के अभी लोग सोचे हैं वोट करने का तो हिंदू मुस्लिम अटक गए, एक कचरा से उठ के या दूसरे गोबर में घुस गए हैं।
तो आपने सुना कि लोगों ने क्या कुछ कहा है कि जब Rahul Gandhi अपने भारत जोड़ो न्याय यात्रा पर बिहार आने वाले हैं, बिहार के सात जिलों से ये यात्रा गुजरने वाली है और इस दरमियान वो अलग-अलग जिलों में भी जाएंगे, तो इससे बिहार के लोग इस पर क्या राय रखते हैं अपनी, क्या वोट देने वाले हैं या नहीं देने वाले हैं, क्या फ़र्क पड़ने वाला है इंडिया गठबंधन पर, तमाम बातें जो है बिहार की जनता कह रही थी। आप इस विषय में क्या सोच रखते हैं हमें कमेंट कर ज़रूर बताएं। चैनल को सब्सक्राइब कर लें, Facebook पेज को लाइक कर लें। वीडियो देखने के लिए आपका शुक्रिया।